पिछले कुछ दिनों से खबर आ रही थी कि कैसे Shilpa Shetty जो हैं बड़ी दुखी हैं, Shilpa Shetty रो रही हैं, Shilpa Shetty टूट गई है। शिल्पा ने Raj को कहा कि तुम्हें ऐसा करने की कहाँ ज़रूरत थी, इतना सब कुछ होते हुए। शिल्पा Raj के सामने रोने लगी, क्राइम ब्रांच के सामने रोने लगी। आज क्राइम ब्रांच के ऑफिसर ने इन सारी बातों को लेकर खुलासा किया है और कहा है कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं। Shilpa Shetty से जब पूछताछ की गई और उसको लेकर ये जो खबरें आ रही है कि Raj को देखकर कहा कि तुमने मेरे फैमिली को बदनाम कर दिया है, हमारा नाम खराब कर दिया है, ये सारी बातें सिर्फ और सिर्फ झूठी ही नहीं बल्कि मनगढ़ंत बनाई हुई है। ये काम है Shilpa Shetty के पीआर टीम का। क्राइम ब्रांच के ऑफिशियल्स ने कहा कि Shilpa Shetty पूरी तरीके से क्राइम ब्रांच के घेरे में है। Shilpa Shetty को लेकर जो खबरें आ रही थी कि उन्हें समन नहीं किया जाएगा या फिर Shilpa Shetty इसमें इन्वॉल्व नहीं है, तो आज क्राइम ब्रांच की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट आ गया है जिसमें कहा गया है कि Shilpa Shetty को क्लीन चिट नहीं दी गई है, हर एंगल से जांच कर रहे हैं और जांच में सामने आया है कि जो ये पोर्नोग्राफी का धंधा था उसकी न सिर्फ शिल्पा को जानकारी थी बल्कि उससे रिलेटेड जो कमाई हुई है वो शिल्पा के खातों में भी आई है। शिल्पा के जानने में ही ये सब कुछ हुआ है। और यही बात एक्टर मुकेश खन्ना ने भी कुछ दिनों पहले कही थी कि मैं मान ही नहीं सकता कि Shilpa Shetty को अपने पति के इन कारनामों की जानकारी ना हो। तो raj kundra के arest होने के बाद शिल्पा को लेकर जितनी भी सिंपैथेटिक बातें आ रही है वो बातें सिर्फ बनाई हुई बातें हैं जो पीआर टीम बना रही है ताकि शिल्पा की इमेज इतनी डैमेज ना हो। जैसा कि हमने सुना कि शिल्पा ने कहा मेरे एंडोर्समेंट छिन गए, मेरे साथ कोई ऐड नहीं करेगा, कोई काम नहीं करेगा, ये सारी बातें बनाई हुई है। क्राइम ब्रांच को Shilpa Shetty के खिलाफ पुख्ता सबूत मिले हैं और ज़रूरत पड़ी तो Shilpa Shetty से फिर से पूछताछ भी होगी। इसी बीच खबर ये भी आई है कि ऑलरेडी raj kundra के इस केस में इन्वॉल्व होने के बाद शिल्पा का नुकसान होना शुरू हो गया है। सुपर डांसर्स जिस शो की Shilpa Shetty जज थी उसके दो एपिसोड शूट से Shilpa Shetty गायब रही और अब मेकर्स ने Shilpa Shetty तक ये मैसेज पहुंचा दिया है कि जब तक आपको बोला ना जाए तब तक आप मत आइए। Shilpa Shetty की जगह भरने के लिए फिलहाल अलग-अलग गेस्ट बुलाए जा रहे हैं। एक एपिसोड में करिश्मा कपूर आई, अब रितेश देशमुख और जेनेलिया के आने की बात है। आने वाले समय में और भी कोई सेलिब्रिटीज नजर आ सकते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए मेकर्स ने ये डिसाइड किया है कि Shilpa Shetty कुछ समय के लिए शो का हिस्सा नहीं रहेगी, क्योंकि Raj के कारण जो नेगेटिविटी फैली है जिसका असर शिल्पा पर आया है, मेकर्स नहीं चाहते हैं कि सुपर डांसर की ब्रांड वैल्यू में Shilpa Shetty के कारण कोई नेगेटिविटी ना आए। तो ये है पावर इस इंडस्ट्री में इमेज का। यही कारण है कि इमेज बिल्ड करने के लिए यहाँ के एक्टर्स महंगी से महंगी पीआर कंपनी हायर करते हैं जो इनके लिए इमोशनल से इमोशनल और अलग तरह की news मीडिया में बांटते रहे।